हेलो guys, opelectronics में आपका स्वागत है दोस्तों। कैसे हो दोस्तों? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, अच्छे रहोगे। तो गाइड्स आप देख सकते हैं चाइना कंपनी का CRT TV जो 21 इंच का है। तो गाइड्स इसका जो आपको थिम्बल देख के पता चल गया है कि इसका जो प्रॉब्लम है ये वीडियो सिग्नल इनपुट नहीं हो रहा है इस आईसी में, ठीक है। तो गाइड्स इस बोर्ड में वीडियो सिग्नल अगर इनपुट नहीं हो रहा है तो इसमें जो आपको दिखाएंगे इस वीडियो में, तो आप वीडियो पूरा देखिएगा तभी आपको कुछ समझ में आएगा, आप स्किप मत कीजिएगा। तो गाइड्स आप लोग कैसे चेक कर सकते हैं कि हमारा जो प्रोसेसर है यानी मेन आईसी है वो काम कर रहा है या फिर नहीं, ठीक है। वो जो तो हम लोग क्या करते हैं, अगर वीडियो नहीं आते हैं तो सप्लाई चेक करते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग आईसी को चेंज करते हैं यानी प्रोसेसर को चेंज करते हैं, ठीक है। तो प्रोसेसर चेंज करने से पहले हम लोग मल्टीमीटर से कैसे प्रोसेसर को चेक कर सकते हैं कि ये जो प्रोसेसर है ये यानी आईसी है, ये जो आईसी है ये सही है या फिर ख़राब है। तो गाइड्स आपको चेक कर आ, कैसे चेक करते हैं वो दिखाएंगे, ठीक है। तो देखते नहीं पूरा वीडियो। तो प्लीज़ गाइड्स वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर जुड़े रहिए। तो चलिए मैं वीडियो सिग्नल को इनपुट कर रहा हूँ, ओके। तो यहाँ पे जो जैक दिया गया है एक ही एक ही इस सेट में एक ही लाइन है, यानी ए भी ए भी बस है, वन टू ए भी कुछ नहीं है, बस ए भी है, ओके। तो मैं ए बी लाइन को इनपुट कर रहा हूँ और उसके साथ ऑडियो की भी लगा दूंगा, ठीक है। तो गाइड्स प्लीज़ अब पूरा वीडियो देखिएगा तो आपको यहाँ से जो नॉलेज है ये नॉलेज मिल जाएगा कि हमारा जो प्रोसेसर को चेक करने का तरीका क्या है। अगर वीडियो सिग्नल का ऐसी प्रॉब्लम आपके आपके पास आता है, ये जो चाइना सेट है ये बोल के नहीं है, जितना भी सेट है, ठीक है, जो भी टीवी हो, जो भी कंपनी का हो, कुछ बात नहीं है। अगर आपके पास ऐसे प्रॉब्लम आएगा तो आप मल्टीमीटर से कैसे चेक कर सकते हैं प्रोसेसर यानी आईसी को कि आईसी ठीक है या फिर ख़राब हो चुके हैं। तो आप लोगों को चेंज करने से पहले, प्रोसेसर को चेंज करने से पहले मैं दिखाऊंगा मेजर करके मीटर से कि कैसे मेजर करते हैं। तो देख लिया फ्रेंड्स, मैं वीडियो लाइन इनपुट कर रहा हूँ, उसके बाद भी हमारा जो सिग्नल है वो नहीं दे रहा है, यानी टीवी पे वीडियो नहीं आ रहा है, ओके। तो ऐसी कंडीशन में क्या करना पड़ेगा, तो ऐसी कंडीशन में मैं आपको इसके पीछे की तरफ ले चलता हूँ पीसीबी का। तो गाइड्स आप लोग को मैं पीसीबी का जो बैक साइड है, बैक साइड पे लेके आने हैं। आप देखिए गाइड्स, मैं मल्टीमीटर को ना बीप रेंज पे सिलेक्ट करूँगा, ठीक है। जो बाजार रेंज होते हैं इसको आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा वहाँ पे। और उसके बाद क्या करना पड़ेगा, देखिए मैं जो बोला आपको कि यहाँ पे ए बी टू और ए बी वन का ऑप्शन नहीं है, बस ए भी है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो जैक दिया गया है, ये जो जैक है और ये जो हमारा सॉकेट है, आउटपुट सॉकेट, तो ये दोनों एक ही लाइन है, ठीक है, ये अलग लाइन नहीं है। देखिए आपको मेजर करके दिखाता हूँ। देखिए एक सॉकेट में दिया और एक जो हमारा वहाँ पे जो पिन है उस पिन में दिया, यानी ये भी का जो अलग से पिन देखिए शॉर्ट हो रहा है। तो गाइड्स लाइन दोनों हमारा एक ही है। अगर दो रहता तो ए भी वन और ए भी टू, ठीक है। एक लाइन अगर ख़राब होता तो हमारा दो दूसरा लाइन अगर सही होता तो हमारा जो सेट है वो चल जाता, लेकिन यहाँ पे एक ही लाइन है। देखिए अब क्या करना पड़ेगा गाइड्स, वीडियो सिग्नल के लिए आप जहाँ से वीडियो सिग्नल इनपुट हो रहा है वहाँ से आपको मेजर करके जाना पड़ेगा, जितना दूर यानी प्रोसेसर तक, मेन आईसी तक जाना पड़ेगा कि लाइन हमारा सही जा रहा है या फिर नहीं। तो मल्टीमीटर पे आप फॉलो कीजिए, लाइन सही जा रहा है, ठीक है। देखिए 80 अभी तक सही जा रहा है। अब जो कॉर्नल से ड्रॉप हो रहा है लाइन, तो ये जो कॉर्नर का मान अलग है। मैं मल्टीमीटर को सिलेक्ट करता हूँ कॉर्नर के रेंज पे, तो आप देखिए, तो देखिए हमारा जो कॉर्नर लाइन है वो भी सही है, ठीक है। जो फिल्टर कॉर्नर है इस इसके द्वारा द्वारा हमारा प्रोसेसर में जाता है वीडियो सिग्नल। तो गाइड्स ये भी सही है। तो इस जो आईसी है चाइना आईसी, इस आईसी का नंबर आपको मैं डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आपको दिखा भी दिया। तो गाइड्स इसका 24 नंबर पिन वीडियो इनपुट है, ठीक है, जो सिग्नल इनपुट हो रहा है 24 नंबर पिन में। तो देखिए उस लाइन को मैं मेजर कर रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैं ग्राउंड एक एक वायर दिया मैं ग्राउंड पे और एक 24 नंबर पे, तो देखिए 36 ओम्स आ रहा है। मैं ओम्स मेजर कर रहा हूँ तो देखिए इतना कम ओम्स आ रहा है, ठीक है, क्योंकि इतना कम ओम ने, ओम्स नहीं आएगा, ज़्यादा आएगा हज़ार से ऊपर या फिर नहीं आएगा, तो हमारा प्रोसेसर सही है। तो गाइस देख लिया आपने 36 ओम्स आ रहा है आईसी पे, तो हमारा श्योर 100% जो आईसी है ये ख़राब हो चुके हैं। यहाँ पे देखिए जो आईसी का सॉकेट है यानी वीडियो इनपुट का सॉकेट है वहाँ पे आ रहा है 80 तक वोल्ट, 80 तक, तो वहाँ पे सही है। लेकिन आईसी का जो मेन पिन होता है वहाँ पे इतना कम वोल्ट ओम्स नहीं आएगा जो 36 ओम्स दिखा रहा है। तो ये जो आईसी है हमारा ख़राब हो चुके हैं। तो गाइड्स आपको दिखा दिया कि आईसी कैसे मेजर करते हैं आ, वीडियो सिग्नल अगर नहीं आए तो। तो 24 नंबर पिन इसका जो चाइना प्रोसेसर होते हैं आईसी, तो इस आईसी का आप देख लिए कि 36 ओम्स दिखा रहा है, क्योंकि बहुत ही कम है। अगर 100 100 इतना भी दिखाएगा तब भी नहीं चलेगा, क्योंकि हज़ार से ऊपर 700 800 तक आएगा तो सही है, या फिर हज़ार के ऊपर और गाइड्स नहीं आएगा तब भी सही है आईसी। तो गाइड्स आपने देख लिया कि आईसी की कैसे मेजर करते हैं। एक वायर को आपको ग्राउंड पे देना पड़ेगा और एक जो हमारा वीडियो इनपुट हो रहा है आईसी का मेन पिन में 24 नंबर पिन में देना पड़ेगा एक वायर मल्टीमीटर का। उसके बाद ओम्स रेंज पे सिलेक्ट करना पड़ेगा मीटर को, और आप वहाँ पे ओम्स देखिए कितना आ रहा है। तो आपको बोल दिया कि ओम्स अगर कम आएगा तो इतना कम ओम्स में नहीं चलेगा, अगर 700 800 या फिर 1000 या फिर नहीं आएगा तो चलेगा, और 100 150 200 इसमें नहीं चलेगा।
यहाँ पे थर्टी सिक्स है और नहीं चलेगा इसमें। तो इसके जगह पे मैं इसका ये जो आईसी है ये आईसी लगाऊंगा, सिक्स पेयर सिक्स आईसी, ठीक है। ये जो आईसी है सब एक ही आईसी है चाइना का। तो गाइड्स इस आईसी को मैं यहाँ पे बोर्ड पे इंस्टॉल करूँगा, यानी सेट करूँगा। तो सेट करने से पहले आपको एक बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि यहाँ पे जो आयरन वगैरह धुले वगैरह गिरे हैं प्रोसेसर के पास, उसको क्लीन कर लेना है। ओके गाइड्स, उसके बाद मैं एक बेस लगाऊंगा, आईसी का जो बेस होता है, क्योंकि बेस लगाने से क्या होता है, अगर हमारा जो न्यू आईसी हम लोग लगा रहे हैं वो आईसी भी डैम्प हो सकता है, ख़राब हो सकता है, ठीक है। तो ऐसी हालत में आईसी को बार बार खोलना, प्रिंट ख़राब होगा और काम भी सही यानी क्विकली हो जाएगा बेस लगाने से। अगर आईसी का गड़बड़ रहेगा तो आप वो जो आईसी है उठा के आप नया आईसी फिर से लगा सकते हैं, ठीक है। आपका काम भी थोड़ा सा बच जाएगा, टाइम भी। तो मेरा जो काम है वो हो गया सोल्डरिंग का। आप क्या करें गाइड्स, आप कोई भी क्लीन ऑयल लीजिए या फिर थिनर लीजिए, उसके उससे आप क्लीन कर लीजिए। आप जो सोल्डर किया है यहाँ पे आईसी का पिन में, तो आप यहाँ से यहाँ पे क्लीन कर लीजिए। तो देखिए मैं जैसे क्लीन कर रहा हूँ ऐसे आपको क्लीन करना है, बस आ, काम आपको साफ करना है, ठीक है, जो भी काम करेंगे आप। तो गाइड्स हमारा जो सोल्डरिंग का काम था और जो बेस का काम था वो तो सही हो चुके हैं, यानी लगा दिया। आप क्या करेंगे, आप जो प्रोसेसर है हमारा, जो प्रोसेसर यहाँ पे दे देंगे, जो हमारा न्यू प्रोसेसर है, ठीक है। तो ये प्रोसेसर को मैं यहाँ पे सेट कर रहा हूँ। तो गाइड्स प्रोसेसर लगाने बाद वक्त आपको देखना पड़ेगा कि आप सही सही लगा रहे हैं इसको या फिर गलत लगा रहे हैं, तो इस बात को ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। तो आप आराम से लगाइए, कोई जल्दीबाजी नहीं है। तो देखिए मैं फाइनली इसको सेट कर दिया। तो ये जो न्यू प्रोसेसर मैं लगाया है यहाँ पे, यानी आईसी लगाया, आप इसको भी आपको मेजर करके दिखाऊंगा। ओम सिरिंज पे, मीटर को बीप रेंज पे रखूँगा, यानी ओम सिरिंज वहाँ से ही हो जाएगा। तो देखिए वहाँ पे वहाँ पे ही है। अब क्या करूँगा, एक मल्टीमीटर का एक वायर ग्राउंड पे लूँगा और एक वायर 24 नंबर आईसी का जो पिन है पहले जो जिसमें दे रहा था उसमें लूँगा, ठीक है। तो देखिए एक ग्राउंड पे और एक 24 नंबर पिन में। तो देखिए गाइड्स कोई भी रिस्पॉन्स नहीं है, यानी जो आईसी है, ये जो न्यू आईसी है ये बिल्कुल सही है।
ठीक है। देखिए कोई भी रिस्पॉन्स नहीं है, यानी जो हमारा आईसी है ये आईसी सही है। और देखिए पहले के आईसी का क्या आ रहा था, थर्टी सिक्स ओम्स आ रहा था, यानी जो बहुत वो गलत है, ठीक है। और वो ओम्स नहीं आएगा यहाँ पे क्योंकि उतना कम ओम्स आ रहा है, यानी शॉर्ट हो रहा है। ग्राउंड के साथ आईसी का पिन शॉर्ट हो चुके हैं। तो गाइड्स यहाँ पे अस्सी एट्टी तक क्यों आ रहा है ओम्स, क्योंकि यहाँ से वीडियो के लाइन से एक ग्राउंड पे रेजिस्टेंस है, वो रेजिस्टेंस का मान है एट्टी ओम्स, इसलिए यहाँ पे एट्टी ओम्स दिखा रहा है। अगर आप उस रेजिस्टेंस को वीडियो सिग्नल से एक ग्राउंड रहता है जो रेजिस्टेंस, उस रेजिस्टेंस को अब अगर आपने एक सौ लगा दिया या फिर सेवेंटी फाइव लगा दिया तो यहाँ पे इतना उतना ही शो करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ गड़बड़ नहीं है। अब सेट को मैं सेट पे लगाऊंगा और आपको चेक करके दिखाता हूँ कि जैसे कि आप मल्टीमीटर से तो चेक हो गया कि इसका वीडियो सही हो गया, यानी आईसी बदल के, तो आपको पिक्चर भी दिखा रहा हूँ कि इसका पिक्चर कैसा आ रहा है। तो चलिए गाइड्स मैं थोड़ा सा वीडियो को कर लेता हूँ फास्ट। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो टीवी है बिल्कुल सही हो चुके हैं, यानी चालू हो गया। अब सही तो अभी नहीं हुआ क्योंकि मैं वीडियो सिग्नल इनपुट नहीं किया। अब मैं वीडियो सिग्नल इनपुट कर रहा हूँ।
নাইটি পরে চলে যাও নাইটি।
ओके, तो मैं वीडियो सिग्नल इनपुट किया और आपको दिखाते हैं कि इसका पिक्चर कैसा आ रहा है।
তোর কি যেটা মন সেটা করবে।
तो गाइड्स इसका जो प्रॉब्लम था बिल्कुल सही हो चुके हैं। तो आपने देख लिया कि आईसी को कैसे मेजर कर सकते हैं आप, बिना खोले ही आपको मेजर करने का तरीका मैं सिखा दिया, इसमें दिखा दिया। आ, तो गाइड्स देखते रहें ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो। तो प्लीज़ गाइड्स चलिए आगे मिलते हैं अगले वीडियो से, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।